सो, अब हम इस लेक्चर में देखने वाले हैं 3.4 के बारे में। सबसे पहले हम इसके कॉन्सेप्ट को सीखेंगे इंट्रोडक्शन में, उसके बाद में इसके क्वेश्चंस को देखने वाले हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल देखेंगे 3.4 में बेसिक है क्या। तो इसके अंदर हम देखने वाले हैं एलिमिनेशन मेथड, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए कि एलिमिनेशन मेथड होता क्या है, what is the meaning of the elimination method. अब 3.3 के अंदर हमने देखा कि एक सब्स्टिट्यूशन मेथड होता है कि चीज़ों को हम सब्स्टिट्यूट करके उसके अंदर एक्स और वाई की वैल्यूज निकाल देते हैं, ठीक है। लेकिन इस वाले एक्सरसाइज के अंदर हम नया मेथड सीखेंगे जिसका नाम है एलिमिनेशन मेथड। तो एलिमिनेट करते हैं चीज़ों को, फिर जाके हम एक्स एंड वाई की वैल्यूज़ फाइनलाइज करते हैं, मतलब मिलती हैं हमें एक्स और वाई की वैल्यू। तो ध्यान से देखते हैं एक्स और वाई की वैल्यू कैसे निकालेंगे। अगर आपको कोई भी दो इक्वेशन दे दी जाए टू वेरिएबल्स के अंदर, तो कैसे हम एक्स और वाई की वैल्यू निकालते हैं, तो देखते हैं कि कैसे निकालते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं आपको कोई एक एग्जाम्पल के थ्रू ले लेते हैं, क्वेश्चन ही ले लेते हैं। ये कोई आपको क्वेश्चन दे दिया कि एक, एक आपको दिया है कि एक है आपका three x four y equal to ten, एक है two x minus two y is equal to two. आपको एक्स एंड वाई फाइंड करना है, ठीक है। तो एलिमिनेशन से कैसे करेंगे, देखो लिखा हुआ है कि एलिमिनेशन मेथड यूज करो। तो इस क्वेश्चन के थ्रू हम मेथड भी सीख जाते हैं और क्वेश्चन भी हो जाएगा। ये फर्स्ट क्वेश्चन है 3.4 का, तो लेट्स स्टार्ट। देखो ध्यान से देखो, यहाँ पे क्या होता है कि आपको एक इक्वेशन को लिखना होता है। जैसे आपने लिखा थ्री एक्स ओके प्लस में four y is equal to ten as it is लिख दी। दूसरी इक्वेशन को पहली इक्वेशन के नीचे एज इट इज लिखनी है, जैसे two x minus two y is equal to two, okay. अब यहाँ पे क्या करना है, या तो x को या फिर y को, या तो x को या फिर y को, इन दोनों में से किसी एक को आपको एलिमिनेट करना होता है, मतलब काटना होता है। तो कैसे काटेंगे, अगर मैं इक्वेशन वन को, इक्वेशन वन ये है, इक्वेशन वन को इक्वेशन टू से ऐड कर दूं तो क्या y और कैंसिल हो सकता है या x कैंसिल हो सकता है? नहीं हो सकता, लेकिन एक कंडीशन में हो सकता है। कौन सी कंडीशन में? अगर मैं इस सेकंड इक्वेशन को, पूरी की पूरी इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई कर दूं तो ये इक्वेशन कुछ ऐसी बन जाएगी, टू टू जब four x, clear, minus four y is equal to four. Yes, ये हो जाएगा। अब क्या करना है, अब ये second equation, new second equation आपके सामने आ गई, ठीक है। ये आपकी नई कंडीशन में सेकंड इक्वेशन आ गई। फर्स्ट इक्वेशन तो एज इट इज रहेगी। अब आपको इस इक्वेशन को और इस इक्वेशन को आपको पुट करके आपको x और y को एलिमिनेट करना है। कैसे करेंगे, देखो three x plus four y is equal to ten, यहाँ लिखेंगे three x plus four y is equal to ten, clear. दूसरी इक्वेशन इसके जस्ट नीचे four x minus four y Four x minus four y is equal to four. Okay, अब आपको क्या करना है, ऐड करना है। ऐड का मतलब पहली इक्वेशन को दूसरी इक्वेशन से ऐड करेंगे। ऐड का मतलब है कि यहाँ पे आपको x को x के साथ ऐड करना है, y को y के और कांस्टेंट को कांस्टेंट के साथ में। तो चलो ऐड करते हैं। तो ये दोनों ऐड होंगे तो कितना आएगा, चार और तीन, यहाँ आएगा सेवन, कितना, सेवन एक्स। लेकिन फोर वाई और माइनस का फोर वाई कैंसिल हो जाएँगे, खत्म। इक्वल टू का साइन और दस में चार जब ऐड होगा तो कितना आएगा, फोर्टीन। तो यहाँ से x की वैल्यू आपके सामने आ गई कितनी, फोर्टीन डिवाइडेड बाय सेवन, जो कि कितना होता है टू। तो x की वैल्यू आपके सामने है टू। क्लियर हो गई बात? तो x की वैल्यू टू आपको मिल गई है, यस मिल गई है। अब आपको इस x की वैल्यू को या तो इक्वेशन वन में या इक्वेशन टू में पुट करना है, या तो इक्वेशन वन में या चाहो तो इक्वेशन टू में पुट करना है और y की वैल्यू निकालनी है। तो मैं यहाँ पे पुट कर रहा हूँ, putting value of x, value of x मैं फर्स्ट में पुट कर रहा हूँ in equation one, in equation one पहली इक्वेशन में पुट करो। पहली इक्वेशन क्या है, three x plus four y is equal to ten. Clear हो गई बात? एक्स की वैल्यू क्या थी, टू, तो टू यहाँ पुट करेंगे थ्री से मल्टीप्लाई करते हुए, प्लस में four y as it is equal to ten, three two just six plus में four y is equal to ten. यहाँ पे आएगा आपका four y as it is, ten में से सिक्स माइनस होगा, यहाँ बचेगा फोर और वाई फोर, ठीक है। और फोर जो होगा वो डिवाइड में चला जाएगा, तो y is equal to four divided by four, cancel out होगा, इट विल बी वन। तो y की वैल्यू कितनी आ गई, y की वैल्यू आ गई आपकी वन। तो देखो y की वैल्यू वन आ गई, x की वैल्यू टू आ गई। क्लियर हो गई बात? ये आपको निकालना था x और y की वैल्यू। तो यहाँ पे x is equal to two and y is equal to one. I hope you got the point कि x और y के एलिमिनेशन से कैसे निकालते हैं। सबसे पहले इक्वेशंस को लिखते हैं, उसके बाद में यहाँ पे y फोर वाई है तो यहाँ पे मैंने टू से मल्टीप्लाई किया है ना। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा टू से मल्टीप्लाई क्यों किया, इसलिए किया कि मुझे क्या करना था, मुझे या तो y को कैंसिल आउट करना था, या तो y की वैल्यूज़ को कोफिशिएंट को इक्वल लेके आना है, या x के कोफिशिएंट्स को इक्वल लेके आना है। तो मैं यहाँ पे y के कोफिशिएंट को इक्वल लाने के लिए मैंने पूरी इक्वेशन को किससे मल्टीप्लाई कर दिया, टू से मल्टीप्लाई कर दिया। Then I get the, then I got the four. तो फोर वाई मुझे मिला, फोर वाई को यहाँ से मैंने ऐड कर, ऐड किया फर्स्ट इक्वेशन को सेकंड इक्वेशन से। अब ऐड किया तो यहाँ पे देखो थ्री जो है फोर के साथ ऐड होके यहाँ पे सेवन बन गया, और फोर फोर से कैंसिल आउट हो गए जीरो बन गया, और टेन में जब फोर प्लस किया तो it will become fourteen. I hope you got the point how we can solve this kind of equation. Okay, let's move further. The second equation, this is fraction. ये फ्रैक्शन में है, देखते ही डर जाते हैं, कुछ नहीं डरना, पहले इसको छोटा सा सॉल्व कर लेना है।
X divided by two plus two y divided by three is equal to minus one है ओके सो यहाँ पे अगर मैं एलसीएम लूँ तो टू और थ्री का एलसीएम क्या आएगा? सिक्स आएगा। यहाँ पे आएगा, जब इसको इससे डिवाइड करेंगे तो यहाँ आएगा थ्री और थ्री होगा ऊपर मल्टीप्लाई तो थ्री यहाँ पे मल्टीप्लाई होता है, ये इससे डिवाइड होता है। क्लियर हो गई बात? इतना तो पता होगा एलसीएम के बारे में। तो यहाँ आएगा आपका थ्री एक्स प्लस का sign as it is three से सिक्स को डिवाइड करेंगे it will we will get the two और टू को जब टू वाई से मल्टीप्लाई करेंगे we will get the four y which is equal to how much minus one clear हो गई बात? यस अब यहाँ पे क्या है कि three x plus four y equal to minus six this is your first equation जो आपकी जो फ्रैक्शन में थी, वो इक्वेशन एकदम सिंपल इक्वेशन में आपके सामने आ गई। I hope you got the point ये आपकी पहली इक्वेशन आ गई। For the second equation what we have to do here x divided by one minus y divided by three is equal to three and three you have to take as LCM यहाँ पे थ्री एलसीएम लिया तो थ्री एक्स ऊपर चला जाएगा minus y as it is रहेगा इक्वल टू थ्री और थ्री से थ्री मल्टीप्लाई होगा we will get nine तो यहाँ आ जाएगा three x minus y is equal to nine तो यहाँ पे आपकी सेकेंड इक्वेशन बन गई है। Okay this is the second equation in the simpler form you can say this is the first equation this is the second equation अब कुछ नहीं करना है, आपको फ़र्स्ट और सेकंड इक्वेशन को क्या करना है? कैलकुलेट करना है और कैलकुलेट करके x और y की वैल्यू आपको निकालनी है। तो मैं यहाँ पे लिखूँगा नेक्स्ट पेज पे कि 3x plus four Y यहाँ पे लिखूँगा 3x plus four y is equal to minus six दूसरी इक्वेशन है 3x minus y three x minus y is equal to nine okay अब बस आपको यहाँ पे एलिमिनेट करना है। अब आप बोलोगे कि x की वैल्यू एलिमिनेट करे कि y की करे। देखो x की सिमिलर वैल्यू है तो मैं यहाँ पे x की वैल्यू एलिमिनेट करूँगा ना। X की दोनों की सिमिलर 3x 3x है। लेकिन जब मैं इक्वेशन वन को इक्वेशन टू से ऐड करूँगा तो 3x plus three x कितना हो जाएगा? 6x मुझे तो काटना है। तो what I have to do I have to change the sign of 3x तो कैसे करूँगा? माइनस वन से या तो फ़र्स्ट इक्वेशन को या सेकंड इक्वेशन को मल्टीप्लाई कर दूँगा। मतलब 3x को कैसे भी या तो फ़र्स्ट इक्वेशन में या सेकंड इक्वेशन में माइनस बनाना है। तो मैंने क्या किया? सेकंड इक्वेशन को, इस इक्वेशन को माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दिया। तो इक्वेशन कुछ ऐसी बन गई, minus three x plus y is equal to minus nine. ये आपकी सेकंड इक्वेशन बन गई। और जो फ़र्स्ट इक्वेशन है, वो आपकी एज इट इज़ रहेगी। अब आपको इस इक्वेशन से और इस इक्वेशन से आपको क्या करना है? एलिमिनेशन लगाना है। तो फ़र्स्ट इक्वेशन को three x plus four y is equal to minus six as it is आपको यहाँ रखना है। और minus three x plus y is equal to minus nine. Okay, then you have to just eliminate the values. तो 3x से 3x कैंसिल आउट हुआ, 4 में एक ऐड हुआ तो it will become the 5y which is equal to, यहाँ पे 9 और 6 को ऐड करेंगे तो 15 आएगा, तो माइनस फिफ्टीन। ओके, और y is equal to nothing but minus fifteen divided by five which is equal to five three जा फिफ्टीन, ठीक है, तो यहाँ आएगा माइनस थ्री। तो y की वैल्यू कितनी आई आपकी, माइनस थ्री। अब y की वैल्यू को आप इक्वेशन 1 में पुट कर सकते हो, चाहो तो इक्वेशन 2 में पुट कर सकते हो to find the value of x। तो यहाँ पुट करेंगे, putting the value of, putting the value of y, putting the value of y, y की वैल्यू को आपको पुट करना है इन इक्वेशन 1। मैं 1 में पुट कर रहा हूँ, आप चाहो तो 2 में पुट करके भी सेम आंसर निकाल सकते हो, सिमिलर आएगा। तो इक्वेशन 1 क्या था आपका, three x plus four, y की वैल्यू क्या थी, minus three, which is equal to minus six. यहाँ आएगा आपका थ्री एक्स और यहाँ आएगा माइनस का twelve which is equal to minus six, और यहाँ पे आएगा three x is equal to minus six plus में twelve. I hope you got the point. जब इसको कैलकुलेट करोगे तो you will get three x is equal to कितना आएगा, माइनस सिक्स और प्लस का twelve, it will be six, positive six. अगर मैं इसको आगे फर्दर सॉल्व करूँ then I will get how much, x is equal to six by three which is equal to two. तो x की वैल्यू 2 आ गई और y की वैल्यू माइनस थ्री आ गई। तो x और y हमको मिल गई है कि x की वैल्यू होगी वो 2 होगी, y की वैल्यू माइनस थ्री होगी। तो यही आपको निकालना था कि y क्या होगा और x क्या होगा। तो देखो x जो हुआ वो हुआ 2 और y क्या हुआ, y हुआ minus three. This was the, this is the answer और यही आपको निकालना था। तो आई होप एलिमिनेशन आपको समझ आ गया होगा, फ्रैक्शन को कैसे सिंपल करके मैंने एलिमिनेशन से निकाला। दिस इज योर आंसर, है ना, डरना नहीं है, बहुत ईजी है, कुछ नहीं है। पहले एक इक्वेशन लिखनी है, उसमें देखना है कि या तो x की वैल्यू या y की वैल्यू सिमिलर सिमिलर, आ, पोजीशन में हो, सिमिलर सिमिलर तरीके से प्रेजेंट हो। तो मैंने देखा कि यहाँ पे x की वैल्यू थ्री एक्स है, यहाँ पे भी थ्री एक्स है, दोनों कट सकते हैं। तो मैंने माइनस से मल्टीप्लाई किया बिकॉज साइन अलग अलग थे। That's it, this is what I need to do here. Let's move further. This is the second question. Uh, क्या बोला है सेकंड क्वेश्चन में? अब आपको स्टेटमेंट से इक्वेशन पे जाना है और इक्वेशन पे लगानी है आपको एलिमिनेशन मेथड। तो देखो स्टेटमेंट को पहले आप किसमें कन्वर्ट करोगे, एक इक्वेशन में। क्या बोला है, इफ वी ऐड वन, अगर आपने एक ऐड किया, हम्म, क्या बोला, if we add one to the numerator and subtract one from the denominator, a fraction reduce to one. समझ पा रहे हो ना, अभी बताता हूँ। फुल स्टॉप लगा के इसके बाद बोला है it become one by two, fraction जो है वो वन बाई टू बन जाता है if we only add one to the denominator. Okay, what is the fraction, आपको फ्रैक्शन के बारे में पूछा है, तो मैं बोल सकता हूँ कि फ्रैक्शन के बारे में यहाँ पे मैं लेट करना पड़ेगा मुझे एक चीज आपको। तो यहाँ पे सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इक्वेशन तक पहुँचेंगे, तो यहाँ पे लेट करता हूँ मैं, लेट न्यूमरेटर को मैं लेट कर लेता हूँ क्या, न्यूमरेटर इज x और denominator is y, denominator is y। Clear हुई बात? ऊपर वाला जो होगा न्यूमरेटर होता है, नीचे वाला डिनोमिनेटर होता है। तो इस तरीके से मैंने लेट कर लिया। पहली कंडीशन के अकॉर्डिंग अगर हम चले, if we add one to the numerator, अगर मैं x में वन ऐड करता हूं, बोला ना इन्होंने, and subtract one from the denominator, मतलब y में से भी अगर मैं माइनस वन करता हूं तो हमें जो वैल्यू मिलती है वो इक्वल टू वन मिलती है। This is the first equation we can say, ये आपकी पहली इक्वेशन होगी। क्लियर हो गई बात? ये आपकी पहली इक्वेशन होगी। फुल स्टॉप के बाद में बोला है कि it become one by two if we only add one to the denominator. Denominator में अगर ऐड करता हूं, मतलब x तो एज इट इज, लेकिन y में अगर मैं वन ऐड करता हूं तो जो फ्रैक्शन है वो बन जाएगा कितना आपका, वो बन जाएगा आपका वन बाई टू। तो यहाँ पे लिखेंगे equal to one by two, ठीक है। तो ये आपकी सेकेंड इक्वेशन आ गई। तो there are two equations, one and two. पहली इक्वेशन क्या आई थी, देखो पहली इक्वेशन पीछे यहाँ पे आई थी x प्लस वन और y divided by y minus one is equal to one, ठीक है। मतलब ऊपर वाले में से एक ऐड किया, नीचे में से एक माइनस किया, तो मुझे वैल्यू कहाँ तक पहुँचता हूँ मैं, एक तक पहुँचता हूँ, वन तक पहुँचता हूँ। और नेक्स्ट आपको बोला है कि it become one by two if we only add the one to the denominator. अगर सिर्फ नीचे वाले में एक ऐड करते हो तो ये वन बाई टू बन जाता है, ठीक है। तो न्यूमरेटर को मैंने एक्स माना यहाँ पे और डिनोमिनेटर को मैंने वाई माना, और यहाँ पे जस्ट जो बोला था उसके अकॉर्डिंग मैंने चीज़ों को पुट कर दिया। तो यहाँ पे पहली और दूसरी इक्वेशन को देखते हैं, थोड़ा सिंपल कर लेते हैं। पहले इसी इक्वेशन को, सेकंड इक्वेशन को सिंपल करेंगे तो ये वन से मल्टीप्लाई होगा इट, और ये टू जो होगा वो एक्स से मल्टीप्लाई होगा, then it will become two x is equal to y plus one. Okay जी, अब यहाँ पे टू एक्स को एज इट इज रखेंगे, माइनस वाई रखेंगे, इक्वल टू वन रखेंगे। ये आपकी बोल सकते हो पहली इक्वेशन, कोई जरूर नहीं है कि हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि आपको इसको फर्स्ट इक्वेशन ही बोलना है, इसको सेकंड ही बोलना है। इसको मैंने फर्स्ट बोला। What was the first equation? The first equation was x plus one divided by y minus one, which is equal to how much? Which is equal to one. तो मैं यहाँ पे बोल सकता हूँ वन डिवाइडेड बाई वन, ये भी मल्टीप्लाई होगा। तो यहाँ पे आपको मिलेगा क्या, x plus one is equal to y minus one. What next? आगे क्या करना है? आगे कुछ नहीं करना है। X plus one minus y और plus one is equal to zero. तो x minus y plus two is equal to zero. The equation would be something like this, है ना। इक्वेशन जो आपकी दूसरी होगी वो कुछ ऐसी दिखाई देगी आपको। तो पहली इक्वेशन और दूसरी इक्वेशन को अब आप एलिमिनेट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे पहली इक्वेशन को लिख देता हूँ जो कि ये थी आपकी। तो two x minus y equal to one, और दूसरी इक्वेशन थी आपकी x minus y is equal to minus two. Can I write here minus two? Yes I can write, because shift हुआ ना यार।
अब क्या करना है, y और y क्या है, सेम कोफिशिएंट्स के साथ प्रेजेंट है, तो can I eliminate the y, but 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 यहाँ पे साइन सिमिलर नहीं है, साइन सिमिलर है, साइन सिमिलर नहीं करने हैं, मतलब आपको चेंज करने हैं साइन। उसके लिए मैं क्या करूँगा, सेकेंड इक्वेशन को माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दूँगा। तो यहाँ पे जब माइनस वन से मल्टीप्लाई करूँगा बोथ साइड, यहाँ पे भी और यहाँ पे भी, आपको पता है मैथ्स में एल एच एस और आर एच एस में मल्टीप्लाई कर सकते हैं बोथ साइड। तो यहाँ पे ये क्या बन जाएगा, it will become minus x, clear, और ये बनेगा प्लस का वाई इक्वल टू प्लस का टू, ठीक है। और जो पहली इक्वेशन है उसको मैं यहाँ पे लिख देता हूँ नीचे, टू एक्स और minus y is equal to one. ये कैंसिल होगा, मतलब y जो प्लस का है वो माइनस वाई से कैंसिल होगा, टू एक्स माइनस एक्स होगा, तो it will become x is equal to, यहाँ पे दोनों ऐड होंगे, x की वैल्यू कितनी आएगी थ्री, तो x will be three, कितना होगा, x की वैल्यू तीन आएगी। This value x is equal to three we can put in equation one और equation two to get the y. तो इसको मैं यहाँ पे इक्वेशन वन में पुट कर देता हूँ, put x in equation one, आपकी मर्जी आप सेकंड में भी पुट कर सकते हो। Two x minus y is, देखो two x minus y is equal to one, what is x here, three, तो two into three minus y is equal to one, तो यहाँ आएगा six minus y is equal to one minus y is equal to one minus six, then then यहाँ पे आएगा minus y is equal to minus five और माइनस से minus cancel, then we will get y is equal to five. I hope you got the point. Y की वैल्यू फाइव आई और x की वैल्यू क्या आई थ्री, तो x will, x is three and y is five. This is your answer, you can easily solve. देखो यहाँ पे इक्वेशन से पहले हम किस चीज़ पे पहुँचे, एक पहले स्टेटमेंट से इक्वेशन, इक्वेशन से x और y, जिससे एलिमिनेशन यूज करते हुए पहुँचे। नेक्स्ट इज, मैं यहाँ पे सिर्फ आपको इक्वेशन बना के छोड़ूँगा, आपको खुद करना है। फाइव इयर्स एगो, आज से पास्ट की बात हो रही है, आज से पाँच साल पहले की बात हो रही है। Noori was the thrice as old as Sonu. Sonu और नूरी की बात हो रही है ना, एक सोनू है एक नूरी है। टेन ईयर लेटर, आज से फ्यूचर में दस साल के बाद में, Noori will be the twice as old as the Sonu. How old are Noori and Sonu, कि सोनू अभी कितने साल के हैं ये पूछा है। तो सोनू और नूरी की प्रेजेंट एज को मैं एक्स और वाई मान लेता हूँ, देन इक्वेशन क्रिएट करूँगा, देन इक्वेशन को सॉल्व करूँगा, then I will get the answer. Let's start the solution. Let करते हैं सबसे पहले, let the age of Sonu और नूरी, जो भी आप मान मानना चाहो, एक्स मान लो, the present age, present age of Noori Present age of Noori, Noori की मैं प्रेजेंट एज मानता हूँ X years, okay, X years. Similarly present age of, uh, Sonu, Sonu की आपने प्रेजेंट एज मानी है Y years, Y years, okay. अब बात आती है कि एक्स ईयर और वाई ईयर के बाद में क्या करना है। प्रेजेंट एज है अभी की, तो पहली कंडीशन में बोला फाइव ईयर्स एगो, मतलब x minus five and the Y minus five, हमें पास्ट में जाना होगा तो we have to subtract the five, okay. अब कंडीशन के हिसाब से आपको यहाँ पे you know equation बनानी है। पाँच साल पहले के चलेगा दोनों कंडीशंस में। नूरी वॉज द, अब देखो नूरी एक्स ईयर है, Noori was the thrice as old as Sonu. Noori, Noori की जो एज थी वो तीन गुना थी, तो मुझे सोनू पे थ्री मल्टीप्लाई करना है कि नूरी पे करना है? नूरी तो ऑलरेडी बोला है ना कि तीन गुना थी स्टेटमेंट में। इक्वल का साइन अगर आपको सेटिस्फाई करवाना है तो you have to multiply with three Y minus five, तो यहाँ पे मुझे थ्री से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा ना बॉस। तो equation will be like this, equation कुछ इस तरीके से आपके सामने प्रेजेंट होगी। आगे बोला है टेन ईयर लेटर, आज से दस साल बाद, मतलब x प्लस दस, यस, और y प्लस दस, आज से दस साल फ्यूचर में बात हो रही है। Noori will be twice as old as Sonu, जो नूरी होगी वो दो गुना होगी, तो सोनू की एज को फिर से टू से मल्टीप्लाई है ना, Noori will be the twice as old as Sonu, तो नूरी जो होगी वो दो गुना होगी ना, तो क्या करना है, तो मुझे तो सोनू की एज में टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा ना to get the equal things, yes. तो ये आपकी सेकंड इक्वेशन आ जाएगी। तो यहाँ पे पहली इक्वेशन आ गई, ये आपकी सेकंड इक्वेशन आ गई। अब इन दोनों को आपको क्या करना है, सॉल्व करना है with the help of elimination. पहली इक्वेशन ये है और दूसरी इक्वेशन ये है, सेम अभी किया था ना एलिमिनेशन लगा के, वैसे सॉल्व करना है और नीचे कमेंट बॉक्स में आंसर लिखना है। लेट्स मूव फर्दर। इसमें भी एक इक्वेशन बनानी है, the sum of the digits, digits ध्यान से सुनना, digits of a two digit number is nine, मतलब एक कोई दो डिजिट नंबर है, unit and ten place, okay. उनके अगर मैं डिजिट का सम करूँ, अगर टेंस डिजिट और यूनिट डिजिट का सम करूँ, डिजिट्स का सम करूँ तो नाइन आता है, ठीक है, ओके। आगे बोला also nine times this number is nine times, सुनो, nine times this number is twice the number obtained by the reversing the order of digits. I think you are getting my point. क्या बोला है कि nine times this number is twice the number, मतलब नाइन टाइम होगा वो नंबर अगर मैं ट्वाइस कर दूँ, किसका? इस नंबर के रिवर्सिंग ऑर्डर से जो नंबर बनाना, उसका अगर मैं क्या कर दूँ? ट्वाइस कर दूँ, तो जो नंबर बनेगा वो नाइन टाइम होगा। नहीं आ रहा समझ? ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो, सेकंड स्टेटमेंट को बड़े ध्यान से सुनो। यहाँ पे पहले लेट कर लेता हूँ मैं, let the unit digit is, unit digit is equal to x, okay, और टेंस डिजिट is y, okay. तो यूनिट x है मान लेते हैं, और ये x मान लेते हैं, ये y मान लेते हैं। बोला है कि अगर दोनों डिजिट का अगर मैं एडिशन करूँगा ना तो नाइन आता है। तो पहली इक्वेशन तो बन गई कि x plus y is equal to nine. Second equation बनाना ही इसमें सबसे बड़ा टेढ़ी खीर है। क्या बोला है? नाइन टाइम्स दिस नंबर, कौन सा नंबर? ये वाला, मतलब आप इस तरीके से लिखते हो ना y और x। Nine times this number is twice the number, okay, कि अगर इस नंबर का आप क्या करोगे, नाइन टाइम करोगे ना, मतलब इस नंबर का अगर आप नाइन टाइम करोगे, is twice the number obtained by the reversing the order of digit. समझे? देखो क्या बोला, nine time of this number. ध्यान से सुनो, सबसे पहले मैं आपको बताऊँ कि नंबर को, किसी भी एक नंबर को, टू डिजिट नंबर को कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, how we can represent a two digit number, है ना। ये समझना जरूरी है कि एक टू डिजिट नंबर को हम कैसे रिप्रेजेंट करेंगे। फॉर एग्जाम्पल थर्टीन है, तो थर्टीन को क्या मैं ऐसे लिख सकता हूँ, टेन प्लस में थ्री, है ना। ये आपकी क्या है, टेंस प्लेस, ये क्या है, यूनिट प्लेस। तो उसी तरीके से अगर यहाँ पे सिक्सटीन लिखा हुआ है तो उसको भी मैं टेन प्लस में सिक्स लिख सकता हूँ। बस सेम करना है कि यूनिट जो डिजिट है उसको x लिखना है और टेंस प्लेस पे जो डिजिट है उसको y लिखना है। तो x प्लस में y करना है आपको, लेकिन जो टेंस प्लेस पे जो डिजिट है उसको टेन से मल्टीप्लाई भी तो करना है और यूनिट वाले को वन से मल्टीप्लाई करना है। उसको एज इट इज लिखो या करो या मत करो, इट्स योर चॉइस, ओके। तो यहाँ पे आपको समझना है कि यूनिट प्लेस वाले को वन से मल्टीप्लाई करते हैं, टेंस प्लेस वाले को आप दस से मल्टीप्लाई करते हैं, तब जाके दो डिजिट एक नंबर बनाते हैं। तो इन्होंने यही बोला है कि मैंने यूनिट डिजिट माना है x को, तो मैं क्या यहाँ पे x प्लस में टेन वाई लिख सकता हूँ, बिल्कुल लिख सकता हूँ। तो इन्होंने बोला कि इस नंबर का आप अगर क्या करते हो, नाइन टाइम करते हो ना, नाइन से मल्टीप्लाई करते हो, वो इक्वल होता है किसके, कि इस नंबर के यूनिट वाले को टेन की जगह बिठा दो और टेंथ प्लेस वाले को यूनिट की जगह बिठा दो, तो क्या बनेगा, टेन एक्स प्लस में वाई बनेगा, बिल्कुल ऑफ कोर्स बनेगा।
उसका ट्वाइस कर दो तो वो चीज जो होगी वो आपकी इक्वल होगी। I hope you got the point कि नाइन टाइम अगर इस नंबर का मैं कर दूँ वो इक्वल होगा इसके रिवर्स जो चीज आपने लिखी है उसके ट्वाइस के। ओके, तो यहाँ पे इस तरीके से सेकंड इक्वेशन आएगी। तो इसको आप कैलकुलेट कर लोगे। अगर मैं और थोड़ा सिंपल फॉर्म में लिखूं तो nine bracket open ten y plus में x bracket close is equal to two into ten x plus y. This is something like this, this will be something like this. तो यहाँ पे आपको क्या करना है, इस इक्वेशन को सॉल्व करना है। This is the second equation, you can say this is the first equation. Use the first equation and the second equation to find the x and y. Okay, चलो आगे मूव करते हैं। This is the fifth question. क्या बोला है, Meena went to a bank withdraw two thousand rupees. Meena गई बैंक में क्या करने के लिए, विड्रॉ करने के लिए। कितने रुपए, दो हजार रुपए विड्रॉ करने के लिए गई है Meena. She asked the cashier to give her fifty and hundred notes. मतलब कैशियर को उसने बोला कि पचास और सौ के ही नोट देना मुझे। Meena got twenty five notes in all. Meena को टोटल मिला के जो आप नोट दिए वो कितने दिए, ट्वेंटी फाइव नोट दिए। Okay, find how many notes of the fifty and hundred she received. I hope you got the point. मतलब क्या है इसका कि आपको पता करना है कि पचास के कितने नोट दिए और हंड्रेड के कितने नोट दिए। टोटल नोट कितने दिए आपको, पच्चीस दिए। तो मैं यहाँ पे लेट कर लेता हूँ। क्या लेट करना है मुझे यहाँ पे, मैं यहाँ पे लेट कर, चलो लेट सॉल्यूशन दिस, लेट कर लेता हूँ कि फिफ्टी के नोट्स जो हैं, नंबर ऑफ नोट्स वो है एक्स, ठीक है। तो यहाँ पे लिख सकता हूँ number of, number of fifty rupees note, fifty rupees note is equal to x. Similarly, number of hundred rupees note is equal to y. Hmm? अब टोटल नोट कितने हैं, बोला ना मीना ने टोटल नोट कितने लिए ट्वेंटी फाइव। तो पहली इक्वेशन तो बन सकती है कि x plus में y will be twenty five. Got it? This is the first equation और you can say पहली इक्वेशन है इक्वेशन नंबर वन। बोला कि टोटल जो नोट लिए ना, टोटल जो पैसा विड्रॉ किया ना बैंक से वो दो हजार रुपए था। तो पचास के नोट और सौ के नोट मिला के तो दो हजार होंगे। तो ये क्या है एक्स, नंबर ऑफ पचास के नोट के कितने लिए, और वाई क्या है, नंबर ऑफ सौ के नोट। तो क्या मैं यहाँ पे ये लिख सकता हूँ कि पचास के नोट को अगर मैं नंबर ऑफ पचास के नोट मतलब पचास एक्स प्लस में हंड्रेड वाई कर दूं तो टोटल ये क्या है, टोटल अमाउंट जो कि कितना होगा, टू थाउजेंड होगा।
तो ये आपका 2000 होगा, जो कि होगा आपकी सेकंड इक्वेशन। ओके, तो यहाँ पे first equation and second equation आपके सामने है। You can easily solve with the elimination method. You can use the elimination method and find out the value of x and y. Let's move further. Next question है, आपको आप पूछा है कि एक lending library has fixed charge for the first 3 days, मतलब एक लाइब्रेरी की बात चल रही है यहाँ पे, और बोला है लाइब्रेरी में a lending library has the fixed charge, उसके अंदर ना एक फिक्स्ड चार्ज लगता है। क्या लगता है? फिक्स्ड चार्ज लगता है। फॉर द फर्स्ट 3 डेज, पहले 3 दिन के लिए आपसे एक फिक्स चार्ज लिया जाता है, and additional charge for each day thereafter, उसके बाद में 3 दिन के बाद में आपसे एक एडिशनल चार्ज लिया जाएगा। ओके, सरिता ने पे किए twenty seven rupees for a book, मतलब सरिता ने एक बुक ली, उसको रखा अपने पास में, कितने दिन रखा? 7 डेज रखा, और तो जब 7 डेज के बाद में पे कर, अ, बुक को रिटर्न करने गई तो ट्वेंटी सेवन रुपीज उनको पे करने पड़े। While Susie paid twenty one rupees for the book she kept for 5 days, मतलब जो सुसी ने 5 डेज के लिए एक बुक रखी उसके लिए उनको ट्वेंटी वन रुपीज पे करने पड़े। आगे पूछा है find the fix charge and the charge for the each extra day, मतलब फिक्स चार्ज कितना पे करना है और एक एक दिन का जो एक्स्ट्रा चार्ज है मतलब ईच डे का वो कितना पे करना है। तो लेट करते हैं, जो चीजें पूछी होती है उसको लेट करते हैं, तो यहाँ पे लेट कर लेते हैं, फिक्स चार्ज को एक्स मान लेते हैं, फिक्स चार्ज जो है उसको एक्स मान लेते हैं, तो fix charge is x rupees, fix charge is x rupees, ठीक है। और एडिशनल चार्ज आप बोल सकते हो कि each day charge, each extra day charge आप बोल सकते हो, each extra day charge is Y rupees, got it. X rupees आपको देने हैं फिक्स, अ, चार्ज की फॉर्म में, वाई रुपीज देने हैं आपको एडिशनल हर दिन के। अब कंडीशन चलते हैं हम अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन। क्या बोला है कि जो पहली लड़की है जिसका नाम क्या है, जिनका नाम है आपका सरिता, ओके, तो वो ट्वेंटी सेवन रुपीज टोटल पे करती हैं, ट्वेंटी सेवन रुपीज पे करेंगी तो एक्स रुपीज तो उनको मतलब फिक्स चार्ज तो देना ही पड़ेगा, प्लस में 7 डेज के लिए रखती है ना, तो 4 डे एक्स्ट्रा रखती है तो 4 इंटू वाई करना पड़ेगा, ईच डे का 4 रुपीज है, और टोटल जो चार्ज किया वो किया twenty seven rupees. I hope you got the point. This is the first equation.
सेकंड जो लड़की है सूसी जिनका नाम है, वो ट्वेंटी वन रुपीज पे करती है और फाइव डे के लिए रखती हैं। मतलब तीन दिन के तो एक्स रुपीज दिए, प्लस में दो दिन का रूप दिया उन्होंने ईच डे चार्ज, और टोटल पैसे उनको पे करने पड़े ट्वेंटी वन रुपीज। तो यहाँ पे आ जाएगा आपका x plus two y is equal to twenty one. This is the second equation. You have to solve the first and second equation to get the value of x and y. That's it. Let's move further. In next video we will see the 3.5 introduction and the all questions. So please subscribe, like and share. If you have any doubt in the questions, previous questions, किसी भी क्वेश्चन में आपको डाउट है, please let me know in, in the comment section. और कहीं पे भी किसी भी क्वेश्चन में आप उस क्वेश्चन को मेंशन करो, I will give you the particular video solution for the for particular question. Okay, thank you very much.